स्मार्ट टेक्निकल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं चीन की स्मार्टफोन कंपनी हुआवे ने CES Consumer Electronics Show 2017 में अपना नया स्मार्टफोन Honor 6X लॉंच कर दिया है इस स्मार्टफोन के हाड़वेर स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो फोन के अंदर किरिन 655 Octa-Core प्रोसेसर मिल जाता है इस स्मार्टफोन की 3GB RAM वाले वीरेंट्स में 32GB इंटरनल मेमरी मिल जाती है और 4GB RAM वाले वीरेंट्स में 32GB या तो 64GB इंटरनल मेमरी मिल जाती है ये एक Dual Camera वाला स्मार्टफोन है जिसमें आपको 12-2MP का Rear Camera मिल जाता है और 8MP का Front Camera मिल जाता है फोन की डिस्प्ले के बारे में बात करें तो इस फोन में आपको 5.5 इंच का IPS डिस्प्ले मिल जाता है जो Full HD के साथ आता है फोन के Viewing Angle अच्छे है और डिस्प्ले शार्प और ब्राइट है इस फोन की डिजाइन के बारे में बात करें तो फोन देखने में स्लीम लगता है फोन के पीछे की तरफ Metal का Back Cover है उपर और नीचे की तरफ प्लास्टिक का Part मिलता है ताकि Network Signal Properly Connect हो सके फोन के Bottom में Micro USB Port, Single Speaker और Primary Mic मिल जाता है फोन के उपर की तरफ 3.5mm Audio Jack और Secondary Mic मिल जाता है फोन के Left Side में Sim Tray मिल जाती है जो एक Hybrid Sim Tray है फोन के Right Hand Side पर Volume Rocker Button और Power Button मिल जाते हैं जो एक अच्छी Feedback के साथ आते हैं फोन के Front Side में 8 Megapixel का Camera मिल जाता है फोन के Back Side में Dual Camera मिल जाता है जो इस फोन का Important Future है Dual Camera के नीचे की तरफ Fingerprint Sensor मिल जाता है और एक Single LED Flash मिल जाती है फोन के अंदर 3,340 mAh की बैटरी मिल जाती है ये फोन इंडिया में जन्वरी में लॉंच हो सकता है प्राइस के बारे में अभी हमारे पास को Information नहीं है लेकिन इस फोन की Approximately Price 15 से 17,000 के बीच में हो सकती है Hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा इस वीडियो को Like और Share जरूर करें अभी तक आपने हमारा Smart Technical Channel सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो मिल सके और हमें आपका सपोर्ट मिल सके मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ Have a great day and always keep smile